आज मैं ऐसी Methi matar पनीर की रेसिपी लेके आई हूँ जो कि ढाबे और रेस्टोरेंट सबको फेल कर देगी। इतनी टेस्टी, इतनी यमी कि मैं बता ही नहीं सकती क्या महक आ रही है, क्या स्वाद है। इतनी जब लाजवाब रेसिपी है। और इसको जब भी आपका मन करे कुछ स्पेशल खाने का, तब ये नान और ये स्पेशल Methi matar पनीर बनाइए और आप देखते रह जाएंगे कि आपने बनाया है, इतना लाजवाब फ्लेवर आपको लगेगा। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं मेरे साथ। आप सबका स्वागत है Indian Rasoi by Poonam में। यहाँ पर मैंने मेथी ली है, बारीक कटी हुई मेथी ली है एक कटोरी, लगभग ये 50 से 60 ग्राम है। पनीर लिया है 250 ग्राम, हरी मिर्च ली है 4 से 5, अदरक काट के रखी हुई है, प्याज दो medium size के काट के रखे हैं, oil है, मस्टर्ड oil यूज़ कर रही हूँ, आप अपने हिसाब कोई भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में मटर लिया है, कुछ काजू और बादाम लिए हैं, एक कटोरी मैंने यहाँ पर मलाई ली है, कुछ खड़े मसाले भी हम यूज़ करेंगे, जैसे मैंने दो छोटी इलायची ली है, दालचीनी ली है, काली मिर्च ली है 7 से 8, 4 लौंग ली है। सबसे पहले हम इनको यहाँ पर बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने गैस ऑन कर दिया। पैन गरम होने के बाद मैंने इसमें प्याज डाल दी और सारी हरी मिर्च जो हमने काट कर रखी थी, सारे खड़े मसाले आप देख सकते हैं, अदरक सबको डाल देंगे और जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनको भी यहाँ पर हम डाल देंगे। और डालकर हम यहाँ पर लगभग दो कटोरी पानी डाल देंगे। लगभग दो बड़ी कटोरी पानी है जिसमें इनको हम बॉईल करेंगे। बॉईल हमें इन्हें मीडियम टू लो फ्लेम पे करना है, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं करना। और इन्हें हमें इतना पकाना है कि ये अच्छे से गल जाए। तो इसको मैंने यहाँ पर रख दिया। इतने ये हमारे यहाँ पकती है। इसको पकने में 5 से 7 मिनट लगेंगे। आइए इतने हम यहाँ पर पनीर को फ्राई कर लेते हैं। पनीर को फ्राई करने के लिए देखिए मैंने पनीर ले लिया है और इसको इस तरीके से मैं यहाँ पर स्क्वायर शेप में काट रही हूँ। आप चाहें तो दूसरी शेप में भी इसको यहाँ पर काट सकते हैं। और मैं इसको अब फ्राई करूँगी। तो देखिए oil मैंने कढ़ाई में यहाँ पर रख दिया और दूसरी तरफ देखिए हमारा अच्छे से प्याज भी पक रही है। इसको लगभग पकते पकते 5 मिनट हो गए हैं। अब देखिए यहाँ पर पनीर फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई रख दी और कढ़ाई जब गर्म हो गई तो इसमें मैंने oil डाल दिया। आप अपने हिसाब से कोई भी oil ले सकते हैं और गर्म होने के बाद इसमें पनीर डाल दीजिए। पनीर को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, इस बात का ध्यान दीजिएगा। पनीर में हल्का सा ब्राउन कलर दिखने लगे बस उतना ही फ्राई करना है। ज़्यादा करते हैं तो पनीर में वो फ्लेवर नहीं आता, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। पनीर को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है यहाँ पर। अब देखिए एक राउंड के पनीर फ्राई हो गए। अब मैं दूसरे राउंड के भी पनीर को उसी तरीके से फ्राई कर रही हूँ। अब हमें इनको सॉफ्ट रखना है। सॉफ्ट रखने का एक मैं यहाँ पे आपको टिप्स देती हूँ। गर्म पानी कीजिए, उसमें नमक डाल दीजिए और नमक डालकर पनीर को तेल में से छान कर उसमें डाल दीजिए। आप देखेंगे रेस्टोरेंट में जो पनीर मिलते हैं बहुत सॉफ्ट होते हैं, उनकी टेक्निक यही होती है, इसी को वो यूज़ करते हैं। और इस तरीके से मैं आपको यहाँ पर डालकर भी दिखा रही हूँ।
ऐसे हम करेंगे तो हमारे पनीर कभी भी हार्ड नहीं होंगे, बिल्कुल स्पंजी की तरह बहुत सॉफ्ट और मुलायम बनेंगे। तो जब भी आपको पनीर फ्राई करना तो हमेशा उसको बॉयल वाटर में रखिए और उसको जब यूज़ करना हो तब उसमें से निकाल कर आप यूज़ कर सकते हैं। आइए, इतने हमारे पनीर फ्राई हो गए हैं। अब यहाँ पर हम मटर को बॉईल कर लेते हैं। मटर इसमें ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, चाहें तो अवॉइड भी कर सकते हैं। मुझे मटर बहुत पसंद है स्पेशली, इसलिए मैंने मटर का यूज़ किया। पानी में नमक डाला, चीनी और उसके बाद मटर डालकर इसको हम आठ से नौ मिनट तक अच्छे से पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। आइए यहाँ पर अब मेथी भून लेते हैं। मेथी भूनने के लिए मैंने बटर का यूज़ किया है। बस इसका कड़वापन और कसैलापन जो होता है उसको ख़त्म करना, उतना ही पकाना है। तो नीचे हमने बटर डाला एक आधा स्पून और उसमें हमने मेथी डाल दी और इसको स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। अब देखिए इसका सारा पानी सूख गया तो मैं इसको अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। और फ्राई करके जब देखिए अब अच्छे से भून चुकी है तो ये ठंडी हो गई। अब इसको मैं यहाँ मिक्सी जार में अच्छा सा ग्राइंड कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से यदि हम बनाएंगे, थोड़ा लेंथी प्रोसेस है, लेकिन जब ये इसका फ्लेवर आएगा ना तो आपको विश्वास ही नहीं होगा कि क्या टेस्ट आया है। इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर इसको ग्राइंड भी कर लिया है और इसको मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से बारीक ये हो गई है बस। और साथ में यहाँ पर मटर भी देखिए कितने अच्छे से बॉईल हो रहे हैं। अभी मैंने चेक किया अच्छे से मटर पके नहीं हैं तो इनको अभी हम तीन से चार मिनट और पकाएंगे। और अब साथ में आइए इनको बॉईल कर लिया, सात से आठ मिनट में अच्छे से ये बॉईल हो गए। अब इसको मैंने ठंडा करने के लिए छोड़ दिया था। छोड़ने के बाद देखिए ये बिल्कुल ये अच्छे से गल चुका है और अब इसको भी हम यहाँ पे ग्राइंड कर लेंगे। तो ग्राइंड करने के लिए देखिए मैंने जार में इन सबको डाल दूँगी और एक फ़ाइन पेस्ट हमें इसका बनाना है। वैसे तो मटर पनीर तीन तरीके से बनाई जाती है, एक सफ़ेद ग्रेवी वाली, एक येलो ग्रेवी वाली और एक रेड ग्रेवी वाली। मैं यहाँ पर White Gravy वाली आपको बता रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। इसी तरीके का हमें फाइन पेस्ट चाहिए था। तो आइए सारी चीज़ें रेडी हो गई हैं। अब हम ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने चार चम्मच oil लिया है। थोड़ा हम इसको रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाने हैं तो थोड़ा सा oil ज़्यादा रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने चार चम्मच oil लिया। Oil गर्म हो गया तो मैंने एक चम्मच जीरा डाला, आधा चम्मच यहाँ पर कश्मीरी मिर्ची डाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और चुटकी भर हल्दी डालेंगे। हल्दी की मात्रा हमें बहुत कम लेनी है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। और इनको हम अब अच्छे से पकाएंगे। पकाने में हमें पाँच से सात मिनट लग जाएंगे। इसकी ग्रेवी बनाने में ही टाइम लगता है क्योंकि इसकी ग्रेवी बहुत ही रिच बनती है और खाने में भी बहुत लाजवाब होती है। तो इसको पकाने का काम बहुत होता है इसमें। आप देखिए मसाले पकते पकते सात मिनट हो गए थे और तेल साइड साइड में से सेपरेट होने लगा। तो इस केस में मैंने यहाँ पर तीन चम्मच दही ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर दिया और फिर से हम इसको थोड़ा पकाएँगे। तो पकाने में तीन से चार मिनट हो गए हैं और देखिए अच्छे से तेल फिर से सेपरेट हो गया। तो अब हम इसमें यहाँ मेथी जो हमने ग्राइंड करके रखी थी उसको डाल देंगे। पनीर जो फ्राई हुए थे उनको सबको यहाँ पर मिक्स करेंगे। साथ में मटर बॉईल किए हुए थे उनको भी हम डाल देंगे। मटर आप अवॉइड भी कर सकते हैं, मेरे को पसंद है तो मैंने किया है यहाँ पे यूज़। अदरवाइज़ आप चाहें तो इसको मेथी पनीर भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी बनेगी, बहुत ही टेस्टी होगी। तो इस तरीके से देखिए सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हमें इसको और पकाना है और साथ में इसकी ग्रेवी बहुत थिक होगी तो इसमें हम पानी ज़रूर ऐड करेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से कितनी थिकनेस चाहिए आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो कटोरी पानी ऐड किया है और साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब ये सब डालने के बाद हम इन्हें अच्छे से यहाँ पर मिक्स करेंगे और साथ में फिर से कवर करके इनको हम सात से आठ मिनट तक पकाएँगे। तो देखिए ये अच्छे से मैंने यहाँ कवर कर चुकी हूँ और इसको छोड़ देंगे सात से आठ और बीच में चेक करते रहेंगे। आप देखिए ऊपर से यहाँ पर oil दिखने लगा है। अब इस कंडीशन में मैंने यहाँ पर मलाई यूज़ की है। मलाई से इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़ता है, इसको बिल्कुल भी मिस नहीं कीजिएगा। मलाई डालकर इसका फ्लेवर इतना बढ़िया आएगा कि इसको एक दूसरे लेवल पे लेके जाएगी। तो ज़रूर इसमें मलाई डालिएगा और मलाई डालने के बाद इसको ग्रेवी को अच्छे से हमें मिक्स करना है। इस तरीके से देखिए सारी ग्रेवी को मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया और इसको फिर कवर करके हम पाँच मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे इससे अच्छे से मलाई इसमें सारी ग्रेवी में साथ में पक जाए। तो इस तरीके से देखिए मैं इसको यहाँ पर पका रही हूँ और मैं इसको अब कवर करके फिर से पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। अब छोड़ने के बाद जब मैंने पाँच मिनट बाद इसको चेक कर रही हूँ तो इसका फ्लेवर अलग ही होगा। तो साथ में यहाँ पर मैंने एक छौंका तैयार किया, इसको हम शाही छौंका भी कह सकते हैं, जो इसकी टेस्ट को और बढ़ाएगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ बादाम दो टुकड़े में करके रखे थे और साथ में काजू। अब देखिए ग्रेवी यहाँ पर बहुत अच्छे से पक गई। पाँच मिनट बाद जब मैंने देखा तो देखिए क्या ऊपर oil सेपरेट हो गया, क्या रंग आया और क्या महक आ रही है। मैं आपको कैसे बताऊँ कि आप जब इसको बनाएँगे तभी जान पाएँगे कि क्या इसका टेस्ट और फ्लेवर है। तो आइए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। मैंने, मेरे पास छोटी सी यही एक वो कह सकते हैं, छोटी कढ़ाई यही थी जिसमें ये देखने में बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने इसी को यूज़ किया है यहाँ पर और इसमें यहाँ पर मैंने सारे को सर्व कर लिया है। और ऊपर से हम ये जो हमने रेडी किया हुआ छौंका था इसको डालकर इस तरीके से यहाँ पर तैयार करेंगे। तो इस तरीके से हमारी आज की मेथी मटर पनीर बनकर तैयार हुई। क्या रंग है, क्या फ्लेवर है, जब आप बनाएँगे तो आप बार-बार मेरे चैनल को देखेंगे और इसी तरीके से बनाना चाहेंगे, इसकी मैं पूरी श्योरिटी लेती हूँ। तो आइए हमारे यहाँ पर ये मेथी मटर पनीर तो बनकर तैयार हो गए। अब इसको और टेस्ट बढ़ाने के लिए नान बना लेते हैं। यहाँ मैं हेल्दी नान बना के दिखाऊँगी आपको, जो कि आप जब चाहें तब बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक cup आटा लिया, इसमें दो बड़े चम्मच मैंने रागी का आटा लिया है, दो बड़े चम्मच यहाँ पर मैंने चने का आटा लिया और दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर जौ का आटा लिया और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको लगेगा इससे तो बहुत मुश्किल होगा आटा गूंदने में, कोई मुश्किल नहीं आएगी, आप मेरे तरीके से बनाएंगे बहुत अच्छे बनेंगे। और दो बड़े आलू मैंने यहाँ पर यूज़ किए हैं, हाँ जी, दो बॉयल आलू मैंने उनको ग्रेट कर लिया है और उनको ग्रेट करके ही डालिएगा, जिससे पूरे आटे में अच्छे से एक लेवल में सारे आलू सेट हो जाएंगे। तो इस तरीके से इन सबको डालकर हम अच्छे से सेट कर लेंगे। अब इसके ऊपर मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक लिया, दो चम्मच चीनी ली है और चुटकी भर मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा यूज़ किया है और तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर रिफाइंड यूज़ किया है। आप इसकी जगह कोई और भी Oil यूज़ कर सकते हैं। और मैं इस पूरे आटे को यहाँ पर दही से गूँथ रही हूँ। आप चाहें तो ल्यूक वार्म वाटर मिल्क से भी यहाँ पर इसको गूँथ सकते हैं और चाहें तो आधा दूध आधा पानी से भी गूँथ सकते हैं। इस तरीके से हम एक रोटी का डो यहाँ पर तैयार करेंगे। इसमें थो जितना ज़्यादा मलेंगे उतना ये सॉफ्ट बनेगा और चिकना होगा। तो इसको गूँथने में मुझे पाँच से सात मिनट लगे और ये अच्छे से बनकर यहाँ पर अच्छे से रेडी हो गया। तो देखिए इस तरीके से पूरा चिकना हो गया है। तो अब इसमें मैंने एक चम्मच Oil लेके ऊपर से इसको ऐसे सेट किया। तो देखिए हमारा आटा यहाँ पर आटा लगभग यहाँ पर बिल्कुल गूँथ कर रेडी हो गया है। अब मैं इसको एक bowl में यहाँ पर शिफ्ट कर लेती हूँ। मैंने यहाँ bowl में रखकर इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया, लेकिन बच्चे आ गए थे, बच्चों को तुरंत खाना था ये स्पेशल डिश, तो मैंने आटे को ज़्यादा देर नहीं रखा। आप रखेंगे तो आपके नान और चिकने चिकने बनेंगे। मैं तुरंत बनाने लगी हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आपको नान बनाना सिखा रही हूँ। सबसे पहले हम डो लेंगे जैसे हम रोटी का लेते हैं और उसे सूखे आटे में लगाकर बेल लेंगे। इस तरीके से मैंने बेल लिया और इस ऊपर से मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स को स्प्रिंकल कर दिया है। थोड़े से काले तिल भी और चिरौंजी जिसको कहते हैं आप डाल सकते हैं। थोड़े से मैंने यहाँ पर पम्पकिन सीड्स को इस तरीके से सबको डालकर हम बेलन को अब हल्के हाथ से इनको दबाने के लिए यूज़ करेंगे। इस तरीके से मैंने यहाँ बेला और इसकी दूसरी साइड में हम पानी लगाएंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा, हमें दूसरी साइड में पानी लगाना है और पानी भी बहुत ज़्यादा नहीं लगाना, उतना लगाना है कि हल्का हल्का सा गीला हो जाए, बिल्कुल हल्का हल्का सा। और इसके बाद मैंने गरम तवे पे इसको डाल दिया है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है और कितना पतला मैंने इसको बनाया है। अब देखिए यहाँ पर मैं एक हाथ से कैमरा और एक हाथ से मैं तवे को दोनों को चला रही हूँ, तो यदि कहीं खो थोड़ी सी भी मिस हो जाए तो उसके लिए माफ़ करिएगा, क्योंकि दोनों हाथ यूज़ हो रहे हैं। और इसको हम राउंड राउंड में जहाँ जहाँ नहीं पकी है उधर उधर से घुमाते हुए इस तरीके से सारे नान को पकाएंगे।
तो आप देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर नान को आपको दिखा रही हूँ कैसे पकाना है और साथ में रोटेट कर करके चेक कर रहे हैं कि कहाँ नहीं पके। उस तरीके से मैंने यहाँ पर नान को पका लिया है। और देखिए इस तरीके से हमारी ये हेल्दी नान बनकर तैयार हुई। मल्टीग्रेन नान भी बोल सकते हैं इसको। आप बताइएगा आप इसको क्या नाम देंगे इस नान को। और इसको जब चाहें तब बनाइए, बच्चे जब बोलें तब बनाइए, बड़े आएँ या कोई भी गेस्ट आए, आप इस तरीके से देंगे, कोई जज ही नहीं कर पाएगा कि आपने यहाँ पर इतने हेल्दी वे में नान बनाई है। तो अब मैं यहाँ पर आपको दूसरी नान भी उसी तरीके से बेल कर बता रही हूँ। आप देखिए बेल लिया मैंने यहाँ पर पूरा और इसके साथ मैंने चिली फ्लेक्स को फिर से स्प्रिंकल कर दिया। आप चाहें तो दूसरे सीड्स को भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ऑप्शनल है। अब देखिए यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया है और पम्पकिन सीड्स को और डालकर हम इसको सॉफ्ट हैंड से इस तरीके से बेल देंगे और सब चिपक जाएंगे, दब जाएंगे। अब इसकी दूसरी साइड में हम पानी फिर से लगाएंगे उसी तरीके से। हमें पूरे नान में पानी लगाना है और इसको फिर हम गरम-गरम तवे पे इस तरीके से अब यहाँ पर डाल देंगे। अब डालने के बाद हमें इसे उतना पकाना है कि ये थोड़ी सी पक जाए, नीचे वाला जो लेयर है वो अच्छे से कुक हो जाए। फिर हम इसको पलट कर इस तरीके से देखिए फिर से मैं दोनों हाथों को यूज कर रही हूँ, एक हाथ में कैमरा और एक हाथ में तवे को, और इस तरीके से, क्योंकि हमारा ये जो ट्राइपॉड होता है ये भी इस तरीके से कैमरा नहीं दिखा पाता, इसलिए हमें अपने हैंड्स को यूज़ करना पड़ता है साथ साथ में कभी-कभी। तो इतनी इतनी मेहनत से हमारा आज का वीडियो बनकर तैयार हुआ और हमारा स्पेशल जो जिसको आप लंच भी कह सकते हो, डिनर भी कह सकते हो और सैटरडे संडे की पार्टी में भी बिल्कुल इंजॉय करना बनता है और किसी के गेस्ट आने पर भी इसको स्पेशली सर्व किया जा सकता है। बहुत ही स्पेशल डिश है, ज़रूर बनाइएगा मेरे तरीके से। आइए अब मैं आपको दोनों साइड से दिखाती हूँ कि कैसे ये दोनों साइड से अच्छे से कुक हो चुकी है। बहुत पतली पतली अच्छे से सिक गई है और ये मल्टीग्रेन है। बच्चों ने बहुत इंजॉय किया, उन्हें पता ही नहीं चला कि मैंने इसमें क्या-क्या मिक्स किया है। तो आइए अब हम इस पर थोड़ा सा यहाँ पर बटर यूज़ करेंगे। तो बटर को हमें इस तरीके से मेल्ट करके फिर लगाना है। विंटर का सीज़न है, बटर मेल्ट नहीं होता जल्दी, बहुत टाइट रहता है, तो इसको हल्का सा और उसके बाद इसको इस तरीके से हम सारे में स्प्रेड करके लगा लेंगे। तो देखिए दोनों नान पे मैंने यहाँ पर आपको ला-, लगा कर दिखा दिया है। नान भी तैयार हो गई और हमारे यहाँ पर Methi matar पनीर भी तैयार हो गए। तो पार्टी करना तो बनता है ना, सैटरडे की पार्टी और फ्राइडे की रात की पार्टी। इस तरीके से आप अपने घर में कभी भी स्पेशल फूड बना सकते हैं, पार्टी कर सकते हैं, गेस्ट आने पर बना सकते हैं और इसको खूब इंजॉय कर सकते हैं। तो बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा। जल्दी मिलती हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।